आईए बच्चों, निद्रा और तंद्रा, निद्रा और तंद्रा में सूच मंतर जाननी कोशिश करते हैं, आप सब देखे, सोजाना और नीद की अर्ध अवस्था या उंगना, दूसरा है नीद और आलस्य, इसके वाद सा नमबर जागना और सोने की जैसे स्थिति, और दा नमबर है आलस और जागरत, तो निद्रा और तंद्रा में क्या है सूच मंतर? तो बच्चों, निद्रा माने होता है नीद है, तंद्रा माने होता है आलस्य, इसलिए नीद और आलस यहाँ पर सही होगा, सब्दों में सूच मंतर